अब यहाँ पे आ गया एरिया ऑफ ट्राइंगल पे बेस्ड क्वेश्चन। अब याद रखना, बहुत सिंपल सी बताता हूं। एरिया ऑफ ट्राइंगल का फॉर्मूला है हाफ बेस इंटू हाइट होता है ना। यहाँ पे दो वेक्टर का क्रॉस प्रोडक्ट करना होता है, ऐसे याद रखो, और मॉडुलस लेना है। सीधी बात है, एरिया मैग्नीट्यूड फॉर्म में लिखना है आपको कि 50 है, 25 है, क्या है। ऐसी कोई एरिया ऑफ पैरेललोग्राम पूछे तो हाफ हटा देना, दो वेक्टर का क्रॉस प्रोडक्ट करना है। क्या करना है फिर से सुनो ध्यान से बात। अगर आपको एरिया निकालना है ट्राइंगल का है तो दो वेक्टर का क्रॉस प्रोडक्ट करना है, मैग्नीट्यूड लेना है, हाफ से डिवाइड करना है। अगर रेक्टेंगल है, पैरेललोग्राम है तो हाफ हटा देना। अब बात आएगी सर ये दो वेक्टर कौन से लेने हैं, वो मैं सिखा देता हूं, ठीक है। तो पहले तो ट्राइंगल की जो वर्टेक्स दे रखी है वो बना लेते हैं। तो ए बी सी जो वर्टेक्स हमें दे रखी है ट्राइंगल की, तो ए वर्टेक्स है one comma one comma two, B है तुम्हारा two comma three comma five, C तुम्हारा है one comma five comma five. तो ये तुम्हारा ए बी और ये सी, ठीक है। ए है वन वन टू, बी है टू थ्री फाइव, सी है वन फाइव फाइव। अब मैंने इतना बता दिया कि एरिया निकालने के लिए दो वेक्टर का क्रॉस प्रोडक्ट करना है, ये बिल्कुल माइंड में सेट कर लो। अब दो कौन से दो लेने हैं, बस दो वो लेने जो अगल बगल हों। अब मान लो अगर तुमने बी पॉइंट फिक्स कर लिया तो तुम बी सी और बी ए वेक्टर लोगे, मतलब एडजेसेंट लोगे, मतलब अगल बगल वाले। कोई पॉइंट फिक्स कर लो तो ये और ये। अगर किसी ने मान लो सी पॉइंट ले लिया तो वो सी बी निकालेगा, सी ए निकालेगा। किसी ने अगर ए ले लिया तो वो ए बी वेक्टर निकालेगा और ए सी वेक्टर निकालेगा। क्या बात समझ में आ गई? यही सेम चीज पैरेललोग्राम कर, में करनी है। कोई भी एक पॉइंट फिक्स कर लिया, उस पॉइंट के अराउंड जो दो वेक्टर बन रहे हैं वो लेने हैं। बस सिंपल सी बात है। एरिया में क्या करना है, दो एक पॉइंट लेके आपको लेना है, सिंपल सा, ठीक है। तो अब मैं यानी कि इस ट्राइंगल का अगर एरिया लेना है और मैंने अगर बी पॉइंट लिया है तो मैं बी सी वेक्टर निकालूंगा और मैं क्या निकालूंगा, बी ए वेक्टर, ठीक है। और फिर हमारा एरिया क्या होगा, एरिया होगा हाफ, और ये जो बी सी और बी ए हैं इनका हमें करना पड़ेगा क्रॉस प्रोडक्ट। क्या करना पड़ेगा, और उसका मैग्नीट्यूड। बस हो गया एरिया का फॉर्मूला, यानी दो वेक्टर का क्रॉस प्रोडक्ट, उसका मैग्नीट्यूड और हाफ करना है, ठीक है। तो चलो पहले बीसी वेक्टर कैसे लिखोगे, कैसे लिखते हैं वेक्टर। अब ये लोग बेसिक आ गया पहली दूसरी क्लास का। दो पॉइंट है, दो पॉइंट से वेक्टर कैसे लिखते हैं, X two minus X one यानी कि one minus two i cap, Y two minus Y one यानी कि five minus three j cap, Z two minus Z one यानी five minus five k cap. तो कितना आ गया ये, तो ये आ गया हमारा ये आ गया माइनस का आई कैप प्लस का two j cap zero k cap, ठीक है। अब आ जाओ बी ए वेक्टर पे, इस पे तो one minus two i cap, one minus three j cap, two minus five, two minus five k cap. तो ये कितना आ जाएगा, माइनस का आई कैप माइनस का टू जे कैप माइनस का थ्री के कैप। तो ये बी ए वेक्टर आ गया। अब आपको बी सी वेक्टर का और बी ए वेक्टर का क्या करना है, क्रॉस प्रोडक्ट। तो इधर कर लेते हैं बी सी क्रॉस बी ए। कैसे करते हैं, डिटरमिनेंट ले लेंगे, i cap j cap k cap. अब बी सी का जो कोफिशिएंट है वो ये है minus one two zero, minus one two zero, और बी ए का क्या है, minus one minus two minus three, ठीक है। चलो लिखते हैं आई कैप ब्रैकेट, ये हाइड हुआ two into minus three minus six, और ये माइनस का जीरो हो जाएगा। फिर माइनस का जे कैप, ये और ये हाइड होगा, माइनस माइनस प्लस का थ्री और ये जीरो हो जाएगा, प्लस का के कैप, और ये और ये हाइड हुआ प्लस का टू, ये माइनस का टू आएगा लेकिन प्लस हो जाएगा क्योंकि बीच में माइनस होता है, डिटरमिनेंट निकालना आपको आता हो। तो ये कितना आ गया, माइनस का सिक्स आई कैप और ये माइनस का थ्री जे कैप प्लस का फोर के कैप। तो हमें तो इसके मैग्नीट्यूड की जरूरत है, तो अगर मैं मैग्नीट्यूड निकाल लूँ, चलो इधर ही बी सी और बी ए का मैग्नीट्यूड, तो वो कितना आएगा, स्क्वायर रूट ऑफ सिक्स का स्क्वायर माइनस थ्री का स्क्वायर प्लस फोर का स्क्वायर, तो thirty six plus nine plus sixteen, तो कितना हो गया, ये हो जाएगा तुम्हारा, देखो थर्टी सिक्स में नाइन ऐड होगा फोर्टी फाइव, फोर्टी फाइव में सिक्सटीन ऐड होगा तो क्या रूट सिक्सटी वन आ रहा है, तो एरिया क्या हो जाएगा वन बाई टू, और ये वैल्यू आई है रूट सिक्सटी वन, कितने आई है one by two root sixty one, ठीक है, यही आ रहा है आंसर, ठीक है। समझ में आया किस तरीके से करते हैं, यानी आपको दो वेक्टर चूज करने होते हैं, कोई भी एक पॉइंट फिक्स कर लो, उससे दो वेक्टर लिख दो और उनका क्रॉस प्रोडक्ट कर दो, ठीक है।